कोरोना वायरस को लेकर लोग इतने चिंतित हो गए हैं कि आम दिनचर्या में बदलाव के कारण जब कभी सर दर्द, जुकाम या खांसी जैसे लक्षण दिखाई देते ही लोग के मन में एक कोरोना का कहर खटकने लगता है। आपके मन में चल रहे ऐसी ही भ्रामक बातें और चिंता को दूर करने के लिए आज हम bhagalpur के प्रसिद्ध डॉक्टर पीबी मिश्रा सर के साथ हैं और हम जानने की कोशिश करेंगे कि ये जो मन में आपकी भ्रामक बातें चल रही हैं उसको दूर करने की भी कोशिश करेंगे। सर, सबसे पहले तो silk tv में आपका स्वागत है।
नमस्कार।
सर, सवाल अगर अभी पूरे दुनिया में कोरोना के कहर से लोग जूझ भी रहे हैं, लेकिन इससे कहीं ना कहीं एक अफवाह भी लोगों के बीच आ रही है सर। तो ये जो बातें होती है, जैसे हम अपने आम दिनचर्या से घर लौटते हैं दफ्तर से या काम से, तो जब थक हार कर हम लेटते हैं तो मन में अगर खांसी जैसे लक्षण या जुकाम, तो मन में एक सवाल खटकने लगता है लोगों को सर कि कहीं ना कहीं ये लक्षण कोरोना का तो नहीं है।
हम्म। ये कोरोना के जो सिम्टम्स हैं, इन्फ्लुएंजा वायरस के सिम्टम्स से काफ़ी मिलता जुलता है। जैसे साधारण सर्दी खांसी बुखार होता है, सिम्टम्स वैसा ही होता है। इसलिए उसको लेके परेशान तब तक नहीं होना है जब तक कि आ, कोई ऐसा हिस्ट्री नहीं हो कि आप एक्सपोज हुए हों कोई ऐसे व्यक्ति के साथ जिसको कोरोना वायरस पहले से रहा हो, या फिर आप किसी ऐसे कंट्री से आए हों जहाँ पे कोरोना वायरस फैल चुका है। यदि ये दो बातें नहीं हैं तो अन्यथा व्यर्थ का परेशान होना बेकार है।
सर, सबसे पहले तो ये आप बताइए कि कोरोना वायरस है क्या?
कोरोना वायरस या नोवेल वायरस, ये इन्फ्लुएंजा जैसा ही एक वायरस है जिसका कि इन्फेक्टिविटी रेट 30 टू 40 परसेंट है, जो इन्फ्लुएंजा वायरस की तरह ही होता है। लेकिन चूँकि ये बहुत तेज़ी से एपिडेमिक की तरह काफ़ी तेज़ी से लगभग 118 देशों में फैल चुका है अब तक में, और इससे मौतें भी हो रही हैं, इसलिए लोग बहुत ज़्यादा परेशान हो रहे हैं और इसलिए ये ज़्यादा चर्चा का विषय बना हुआ है।
सर, ज़्यादा खतरा किसको है, किनको है?
और कोरोना वायरस से इन्फेक्टेड तो कोई भी हो सकता है, लेकिन खतरा उनको है जिनकी रोग प्रतिरोधक क्षमता यानी इम्यूनिटी जिनकी कम हो गई है। जैसे किसी को डायबिटीज़ है, उम्र साठ वर्ष से ज़्यादा है, ब्लड प्रेशर है, फेफड़े की बीमारी पहले से है, तो ऐसे लोगों को यदि कोरोना वायरस होता है तो उनमें खतरा, जान का खतरा, इसका खतरा ज़्यादा रहता है।
सर, इसका सोर्स क्या है?
आ, इसके सोर्स पे की बात यदि करें तो ये कोई पेशेंट यदि खांसता है तो उसके गले से, नाक से जो ड्रॉपलेट्स निकलता है वो मेजर सोर्स ऑफ इन्फेक्शन है। फिर वो ड्रॉपलेट्स जो है वो कहीं पे बैठ जाएगा, किसी भी सरफेस पे बैठेगा तो उस सरफेस पे लगभग पाँच से छः दिन तक लगातार वो वहाँ पे बना रह सकता है, तो वो भी एक सोर्स हो सकता है। फिर कुछ फूड प्रोडक्ट्स हैं जिसके बारे में लोगों को सचेत किया जा रहा है, हालांकि अभी डेफिनेट प्रूफ तो नहीं मिला है, लेकिन मोटा मोटी ये है कि एनिमल सोर्स ऑफ यानी कि मांसाहार मांसाहार को बंद कर देना चाहिए और फ्रिज का कोई आइटम है उसको बंद कर देना चाहिए, क्योंकि ये कोरोना वायरस जो है ये हीट सेंसिटिव होता है और जो गर्म चीज़ होती है उसमें वो सर्वाइव नहीं करता है। ठंडी चीज़ों में लंबे समय तक ये सर्वाइव कर सकता है, इसलिए फ्रिज का आइटम नहीं लेना चाहिए। अब जो कोरोना वायरस से जो लोग इन्फेक्टेड हो चुके हैं उनसे आप हाथ मिलाते हैं, हैंडशेक करते हैं, उससे भी फैल सकता है, तो उससे ही बचना है। दूर से नमस्कार करना है, एक मीटर की दूरी बना के रखनी है। कोई व्यक्ति यदि खांस रहा है और आप किसी पब्लिक प्लेस में जा रहे हैं जहां कोई भी व्यक्ति आपको खांसता हुआ मिल सकता है, आप नहीं जानते हैं कि उसको क्या है, तो ऐसे पब्लिक प्लेस में जाने के लिए आपको मास्क लगा लेना चाहिए। अब बात आती है सेंसिटाइज़र या फिर हाथ धोने की बात, वो कब करना है, ये आपको अक्सर करते रहना है। मान लीजिए आपके पास अमेजोन का कोई पार्सल आया है, उसको किसी ने हैंडल किया है, आपको नहीं पता कि वो जो हैंडल कर रहा है उसको कोरोना वायरस है कि नहीं है। फिर आपने पार्सल लिया, हाथ में लिया, खोला, हो सकता है कि वो से आपके हाथ में आ गया हो। तो एक तो ये कि आप हाथ बार बार धोते रहें, खाना खाने से पहले ज़रूर धोएं और हाथ को धोने के बाद आप सुरक्षित हो जाते हैं। और बगैर धोए आदत हो जाती है कि कई बार आपका हाथ जो है अनजाने नाक के पास चला गया, मुंह के पास चला गया, आँख के पास चला गया, इन चीज़ों से भी बचना होगा। तो ये सारे प्रिकॉशंस लेने होंगे कि पहले तो आपको अपना मास्क यूज़ करना है, साधारण मास्क भी काम करेगा क्योंकि कोरोना वायरस का साइज ज़्यादा होता है, जो भी मास्क सर्जिकल मास्क मार्केट में अवेलेबल है वो आपको उससे प्रोटेक्ट करेगा, खास के वैसी जगह पे जाने पे जहाँ पब्लिक प्लेस है, जहाँ खांसी वाले लोग मिल सकते हों। दूसरा, हाथ को अक्सर धोना है, खाना खाने से पहले हाथ ज़रूर धो लेना है और साबुन या सेंसिटाइज़र को कम से कम 20 सेकेंड तक हाथों में लगे रहने देना है। तीसरा, कोई भी अनजानी चीज़ को जब आप छूते हैं या मार्केट से कोई चीज़ छूते हैं तो उसको खाना खाने से पहले एक बार फिर हाथ धो लेना चाहिए।
सर, अक्सर एक सवाल जो अभी काफ़ी सारे लोगों के मन में और काफ़ी सारे लोगों ने ऐसा सवाल किया भी था कि मेड इन चाइना के जो प्रोडक्ट हैं तो उसको खरीदना चाहिए या नहीं खरीदना चाहिए, ये सारा सवाल सर।
हाँ, चूँकि चाइना में यह स्प्रेड किया है और चाइना में जो माल बन रहा है उसकी हैंडलिंग चाइना के लोगों के द्वारा हुआ है और हो सकता है कि उनके हाथ के द्वारा उस डब्बे पे कोरोना वायरस रहा हो, तो वो पाँच से छः दिन से ज़्यादा सर्वाइव नहीं करता है वो। तो ऐसे में जो मैन्युफैक्चरिंग डेट है उसका छः दिन यूजुअली पार कर ही चुका रहता है, तो वैसे में वो सब उस पर परसिस्ट करने का कोई डर नहीं है, आप आराम से उसे खरीद सकते हैं। बस एक प्रिकॉशन लीजिए कि इस्तेमाल करने के बाद, उसको छूने के बाद जो है आप हाथ ज़रूर धो लें, इस्तेमाल किया जा सकता है।
सर, एक छोटा सा सवाल और आखिरी सवाल होगा कि ये जो पूरे भ्रामक बातें आती हैं कि कोरोना जब कहीं थोड़ी सी बदलाव शरीर के अंदर या फिर मौसम में परिवर्तन के वजह से भी छींके बार बार छींके आना, तो ये सब चीज़ें जो सर कहीं ना कहीं तो डरने की ज़रूरत है या नहीं है?
नहीं, बिल्कुल डरने की ज़रूरत नहीं है। इससे अफवाह फैलता है और लोग अन्यथा काफ़ी ज़्यादा परेशान हो जाते हैं।
गवर्नमेंट ने महामारी इसे घोषित किया है और पब्लिक प्लेसेस में जाने के लिए मना किया गया है। वो महज इसलिए कि पब्लिक प्लेसेस में कोई सोर्स ना हो, आप उससे एक्सपोज नहीं हो, ये सावधानी ज़रूर बरतनी चाहिए, लेकिन डरने की इतनी आवश्यकता नहीं है।
जी बिल्कुल। तो हमारे साथ bhagalpur के डॉक्टर पीवी मिश्रा सर थे और इन इनके द्वारा जो दी जा, दी गई जानकारी थी बहुत ही अच्छी जानकारी थी। और मैं भी चाहूँगा कि आप जो है इसके अफवाह से बचें और बचो जो है सावधानी बरतें, हाथों को बार बार धोएं, हैंडशेक करने से भी परहेज़ करें। और मेरा नाम विकास कुमार सिंह है, silk tv पर आप मुझे देख रहे हैं और कैमरा के पीछे सुमित राज मौजूद हैं।